Hello Traders, Welcome to LHflow. अब हो धी फैन को गय. और आज हम बात करेंगे Crude oil रखेंगे कहां पर antik कर सकता है आप देख सकते हैं, यह क्रूद oil तो यहां पर आप देख सकते हैं, Crude oil continuous उपर की तरफ जा रहा है तो यहां से हमें जो एक trading strategy मिला है को बोलता है bounce back trading strategy तो आप देख सकते हैं यहां से bounce होके जा रहा है तो यहां से भी bounce होने का chances है लेकिन एक बात याद रखना चाहिए यह already resistant था weekly और daily तो यहां से मुझे लगता है अगर यह break out नहीं हुआ तो market नीचे आने का chances है price around 3900 का आसपास क्योंकि यह strong resistance प्लेस करके रखा हुआ है फिर यहां से एक बात आप देख सकते हैं यहां पर क्योंकि already यहां से bounce होके market जा रहा है आप देख सकते हैं continuous bounce होके जा रहा है तो यहां से bounce होने का consensus है लेकिन अपने अगर यहां पर anti-cardia buy का इसका नीचे आरां 4038 का नीचे आप SL लगा दिना चाहिए 30 points का आसपास रहेगा और target रहेगा आपका 4140 क्योंकि यह strong resistance है तो इसका बात फिर से एक बार नीचे आने का consensus है और नहीं तो यहां से continue कर सकता है तो इसलिए आपको अगर buy करना है तो यहां से नीचे SL लगाना चाहिए around 4038 में और इसको continuous आज अगर यह ऊपर जने का ऊपर नहीं किया तो future market अगर नीचे आने शुरू कर दिया तो इसका नीचे आप इसलिए ले सकता है और target रहेगा 3935 का आसपास right तो इसलिए आपको देखना चाहिए आभी कौन सा direction में जाना चाहिए क्योंकि नहीं तो अगर market अगर यह resistant का नीचे रहता है जो अगर market resistant का नीचे रहता है तो इहां से bounce पे trading strategy कर सकता है bounce में trading कर सकता है जैसे यहां पर bounce हो हम बाइल ले सकता है लेकिन यह resistant का आसपास already गया हुआ है तो इसलिए थोड़ा risk हो सकता है फिर भी आपने अगर बाइल या तो इसका नीचे SL लगाना चाहिए तो target previous high नहीं तो इसका थोड़ा उपर भी लगा सकता है तो कि भी यह जादा सी जादा यह momentum थोड़ा कम हो रहा है तो इहां से जादा सी जादा थोड़ा 4130 का आसपास जा सकता है और अगर इसको breakout कर दिया continuous आज तो इसका नीचे जैसे 4038 का नीचे आगया तो इहां से upsell जा सकता है तो I hope you enjoy this video if you like this video please like and subscribe thanks for watching